अलो गाईस वेलकम बेक टो माई यूटूब चैनल विक्की ट्रकिंग ब्लोग और करते बई अपने यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत और करते बई आज का ब्लोग यहां से स्टार्ट तो जैसे कि पिछले ब्लोग में आपने देखा होगा कि हम लोग कोचे थे करेंगे अपनी गाड़ी का तो फिराल में हम टंकी फूल करवा रहे हैं कि रस्ते में रुकना ना पड़े तब ही पेट्रल पंपे हम आ गये हैं और इदर भाई डाल रहा अपनी गाड़ी में डिजल तंकी फूल करेगा क्या नाम भाई अभी शेख भाई है और अंकल जी है तो कर रहे हैं अपने गाड़ी के टंकी फूल लगबग अभी डिजल 99 लिटर हो चुका है 100 लिटर हो गया भई देखते कितना पड़ता है अपनी गाड़ी में डिजल तो दोस्तो डिजल डल चुका है 9500 रुपे का डला है 105 लिटर डिजल टंकी मतलब फूल हो गए अपने 105 लिटर में और यहां का रेड भई 90 रुपे 27 पेसे हैं देख सकते है ओपर गले तक आ चुका है अपने गाड़ी का डिजल यह रहा अपने गाड़ी करते भई लोड पेले तो दोस्तो आचुके मंड़ी में गाड़ी अपनी लेके कोच से कम से कम 15-20 क्लिमेटर समतिंग आये हम यह कोई गाउं है कौन सा काम है केलिया केलिया गाउं है यहां पे और इदर और भी गाड़ी आ रखी मंड़ी में देख सकते हीं अपने गाड़ी की इधर साइट में अब माल आएगा शाम को थो हम भाए और अपनी गाड़ी का माल कनफर्ँ हौир बंबही का भई तो बनरे वीडियो में आज तो भी बिल्कुल मज़ाने वाला क्योंकि मंडी कमाल है अपनी गाड़ी में तो फैनली दोस्तो अपनी गाड़ी लोड हो चुकी भई और रात की बज़री भई पोने दो मतलब दो बजी चुकी है और दो गारी साथ में हो जाएगी दोनों गारी कल्यान मंडी का इमाल है एक बाई की ये यू पसे नंबर इए ये गाड़ी भी एक ही जगों जाएगी और ओर अपनी गाड़ी भी लोट हो गई वो रेही और भाई यहां कर रहे है अभी उधर दश्ची का गाड़ी ही लोट तो भाई ने भी श्टार्ट कर ली है दोनों गाड़ी साथ साथ में प्रणास मेंने निकल जाएगी तो दोनों गाड़ी आप लोगों को भाई की गाड़ी लोड हो गए रसा बांध रहे हैं तो और अपनी गाड़ी अगए घृड़ी देख सकते हो और ये हो गई भई बाड़ी लेवल अपनी गाड़ी लोड ये रहा मटर देख सकते हो आप लोग तो पीछे से भी अच्छे से रसा तिरपाल तो अंदर जाली है इन्होंने दिथी वही डाली और पीछे जाली मार ली हमने भई अब लोग खुदी देख सकते हो और अपनी सुपर मंडी रहेगी बंबई की भई देख सकते हो बाड़ी लेवल माल आ चुका है तो दोस्तों कल की मंडी है अपनी गाड़ी की कम से कम चार बजे रात को लगाना है तो सम्टिंग सम्टिंग 24 24 26 गंटे टाइम है भई 26 गंटे अपनी गाड़ी को और खुब भगयाना पड़ेगा भई गड़ी को अपनी को देखो वह इतनी ठंड लगरी केसे बेठेया निल भई यह अमारी काम वाली भाई को अभई देख सकते हो आप लोग खुदी टाइम क्या हो रहा है एक बचकर 45 मिनाठ देख सकते भई और कल का दिन भर और कल की रात में अपनी गाड़ी को मंडी दिलाना है बई कल्यान मंडी बंबई निकलते हो यहां से फटाफट तो भाई साब देख सकते हो छोटे-छोटे गाउं में से निकल के जाना पड़ रहा है क्योंकि भी छोटे-छोटे रास्तों से गाड़ी और है पीछे अपने तो सम्सिंग सम्सिंग भई 35-40 किलोमेटर अपने को एसे रास्ते से चलना पड़ेगा तो फिर आ जाएंगे आगे पुंच करके कोई गाम आएगा जहासी से पेले वहाँ पे निकलेंगे भई तो दोस्तो रोड पे मेन आईवे पे हम लोग आ गए थे अभी फिलाल में हम पहुच चुके भई जहासी देख सकते हो यह लिखा है जहासी सीधा और यहाँ से हमें राइट टर्नल लेना होगा जो है कि सिवपुरी साइड में मुड़ेगा भाई साब देखो 14 चक्का 16 चक्का गारी है भई मंडी का माल बर लिया है भाई ने भी मटर देखो भई इसपिड देखो 27, 80, 80 चला रहे है वो भी भाई चला रहा खुब खीच के यार मंडी की कारी होती है तो खीच के चलाना पड़ता है नहीं तो फिर मंडी का माल लेट अगर होगा तो आपका बारा बिल्कुल ना मिलेगा भाई तो इसलिए खीच के रखना पड़ता है तो दोस्तों इस रोड को कर देंगे यहां से बाई बाई और अपने नेशनल तीन नमबर आईवे पे लग जाएंगे भाई आगरा बंबै वाले रोड पे तो बस पोच गे हम शिवपूरी तो यह शिवपूरी वाला बाई पास है भाई जो जासिस है यह जो रोड जा रहा ह जो हमने ब्रीज छोड़ा है यह रोड सिधा कोठा उदेपूर निकल जाएगा जो हमने ब्रीज जाएगा हलो दोस्तों गुड मॉर्निंग एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल में आपका सभी का स्वागत लाल में हम पोच चुके थे एंपी वाला ब्यावरा तो राद बर से चल रहे बहुए कहीं भी रुके नहीं अपनी गारी कहीं पे बीने रोकी चाहीं पीने बीने रोकी भाई मैंने और अपना जो भाई सात में है वो सो रखे थे अब भी जश्ट उठाया आया मैंने उनको अब मुझे थोड़ी कि राद बर से दो बिज़े सम्टिंग से निकले हैं हम और कम से कम किलोमेटर हम आ चुके होंगे चार सो किलोमेटर सम्टिंग आ गये है और अभी तुबो का बजरी भाई आठ तो अभी यहाँ पे लगा लिए अपनी गारी देख सकते भाई ब्यावरा में तो यहाँ पे प तक सजाने काई सामान मिलता भई यहाँ पे आगे तक है पूरी दुकाने दुकाने और दोस्तों मैंने रात में अच्छे से गाड़ी भी नहीं बताई आपको तब दिन में बता देते यह रही वे अपनी गाड़ी देख सकते हो और बाड़ी लेवल माल आया है अपना और कल हमने ढाबे पे वाश करी गाड़ी को तो कैसी लगरी भई जाका जाक लगरी बिल्कुल देख सकते हो यह रहा अपना माल जो है बाड़ी के अंदर अंदर यह आ गया था दस्टन देख सकते हो अपने गाड़ी तो चलो चाए पीते है फिर फटापट निकलते है भई दोस्तों हो चुकी अपनी चाए माई पीली भई और देखो भई यहाँ पर गाड़ी का सामान देख सकते हैं इधर है मूच लाइटिंग कापी सारा सामान अभी देखो गाड़ियों सज पुरा ट्रक पर लगाने का ही सामान पूरा देख सकते हो और इधर रेडियम और हमने रेडियम लिया यह वाला देख सकते हो सारे देख सकते अपनी गाड़ी में लगाएंगे ये सारे कलर की लाइटिंग ले लिए और ये देखो भई लाइटिंग लाइटिंग ये वाली लाइटिंग ले सभी कलर वाली गया एप एप ए अपनी गारिव बाःट्टिंग लगेगी झाषितर रिव तो निकलते हैं वे बेंसे देते उसके बाद तो दोस्तो निकल के आ गए थे जिए और अपनी गारे के लिए आपनी रेली है उपने चोटी लेली लही है फाद हरी है कम्य से खे Lor eens Anis है तो कोई रीवाइए अपने रोजे रोटी है ये जुट पर थीन अजार के खरचा कर देंगा अपने गाहरी के लिए क्योंकि वही तो है जो आपने कमा के देरी अरो अपने घर परिवार चला रही है और अपना पेट पोसे लिए तो इसके लिए खरचा करने 3000 बहुत बड़ तो अभी लालू भाई अपना चला रहा है गाड़ी और हम बेटे बैस साइड में और आज का वीडियो लेट भी हो जाएगा यार आज व्लोग लेट ही हो जाएगा क्यूंकि मैंने अभी तक एडिटिंग होगे रहा कुछ किया नहीं है और अपना एक लपड़ा और हो गया व माले ओनी का वो कह रहे थे कि आप बंबाई मत लाओ क्योंकि वहां का मार्केट भोत खराब हो गया मटर बहुत जादा जारी है वहां पे तो उन्होंने कहा कि अपने दूसरी दुकान है कहां पे बोला जलगाउ महाराष्ट तो जलगाउ महाराष्ट की मंडिर रहेगी वह जाएंगे आज चल गाउं महाराष्ट तो चलो दोस्तों इस ब्लोग को करते हैं यही पे एंड और मिलते हैं अगले ब्लोग में भाई